गाइस आइए देखते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी क्या है। Hangman, reverse, king of swords, five of swords, queen of wands, ten of swords, reverse, and knight of cups, nine of pentacles, three of pentacles, queen of pentacles and strength. Okay, मैं अरेंज कर लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों से। तो गाइस अब आपके पार्टनर हैंगमैन के कंडीशन में पहले थे, लेकिन वो अभी हैंगमैन के कंडीशन से बाहर निकल चुके हैं क्योंकि ये रिवर्स में आया है, ठीक है। हैंगमैन के कंडीशन से बाहर निकल के आए हैं। बहुत सोचते सोचते जो सोचने वाली जो एनर्जी उतने दिनों से चल रही थी उसमें थोड़ा सा चेंज आया है, तो वो हैंगमैन की कंडीशन से बाहर निकल के कुछ सॉलिड डिसीज़न लेने वाले हैं। किंग ऑफ शॉर्ट्स कुछ सॉलिड डिसीज़न लेने वाले हैं और आ, मतलब वो अब जो उनको मैनिपुलेट करते थे लोग, या फिर वो मतलब ऐसे लोग जो कोई ऐसी क्वीन जिन जो उनके ऊपर पूरा अपना कब्ज़ा जमा के बैठी हुई थी, उन सबसे वो अब फाइट करने के लिए तैयार हैं। अब अपने लाइफ में माने रास्ते में जो भी अगर उनके आएँगे उनसे अब वो लड़ने के लिए तैयार हैं। मैनिपुलेट करेंगे तो ये भी इधर से तैयार हैं कि देखते हैं सामने वाला आ जाओ, कोई कौन आना चाहता है, मैं तैयार हूँ झगड़ने के लिए, लड़ने के लिए, कोई मेरे रास्ते में अगर आता है तो। किंग ऑफ कप्स ये भी रिवर्सल है, तो ये कप लेके तैयार थे गाइस जाने के लिए, लेकिन स्लो मोशन में थे और वो मतलब उनको समझ में नहीं आ रहा था, हैंगमैन की कंडीशन में थे कि क्या करना चाहिए, लेकिन अब उस कंडीशन से निकल गए हैं। अब वो पहले सेल्फ लव की कंडीशन में थे, सेल्फ लव कर रहे थे, लेकिन अब वहाँ से भी बाहर आके अब वो आपके लिए सोच रहे हैं, आपके लिए जहाँ मतलब जहाँ पे उन्होंने वो सारे कुछ बिगाड़ दिए थे, लोगों के मतलब बहकावे में आ गए थे। और कहने का मतलब ये है कि जो जैसे कोई बोल दिया उसके पीछे चल दिए, अगर कोई डोमिनेटिंग पर्सन उनके लाइफ में था।
तो उन सब की बातों को अब अनसुना करते हुए वो अपनी क्वीन के पास आना चाहते हैं, उसके लिए स्ट्रेंथ इकट्ठा कर रहे हैं। वो आपको अपनी क्वीन के जैसे देखते हैं और अपनी क्वीन के पास आना चाहते हैं और स्ट्रेंथ इकट्ठा करके व्हील ऑफ फॉर्चून, ये डिवाइन टाइमिंग का वेटिंग वेट कर रहे हैं। तो वो स्ट्रेंथ इकट्ठा कर रहे हैं कि जैसे ही डिवाइन टाइमिंग आता है, एक सही समय आता है तो मैं एक एक्शन लूँगा और आपके साथ हैप्पी फैमिली बनानी है उनको। हैप्पी हैप्पी फैमिली बनाना चाहते हैं क्योंकि बॉटम में आपको देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स एक स्टेबल रिलेशनशिप आपसे चाहते हैं, आपकी तरफ न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं। और द एम्प्रेस एम्प्रेस भी आई है तो वो आपको अपनी एम्प्रेस समझते हैं। और ये ये देखिए ये जो मैं फोर ऑफ कप्स है वो रिवर्सल है। तो आप ये जो मतलब थर्ड पार्टी ये भी रिवर्सल है। तो हो सकता है कोई ऐसी थर्ड पार्टी जिसको वो अपनी एम्प्रेस समझ बैठे थे, अब उनकी आँखें खुल गई हैं कि नहीं ये मेरी एम्प्रेस नहीं है, मेरी ये क्वीन नहीं है, मेरी क्वीन कोई और है जहाँ मुझे होना चाहिए था और मैंने उसे रिजेक्ट किया। इस बात के दुख में वो थे और अब वो उस दुख से उबर के, वो उस दुख से निकल के आ अपनी क्वीन के पास आना चाहते हैं। लोगों की बातें बनाने की जो आदत थी अब उन सब चीज़ों को वो समझ चुके हैं। अब वो फिर स्ट्रेंथ इकट्ठा करके अब वेट कर रहे हैं कि आओ किसको लड़ना है मेरे से, मैं तैयार हूँ। और वो जो स्पेन में थे, बहुत ज़्यादा पेन में थे गाइस, तो वो अब इस पेन से बाहर निकल गए हैं, बाहर निकल चुके हैं। खुद को उन्होंने संभाल लिया है, बहुत तकलीफ़ में थे, खुद को संभाल लिया और वो अब आपके लिए एक्शन लेंगे। क्या? तो एक सही समय का वेट कर रहे हैं, सही समय आने पे आपके साथ हैप्पी फैमिली बनाएंगे। फ़िलहाल यही एनर्जी थी। Thank you.